कहने को तो लोग कह रहे हैं कि बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान ने आज न्यूजीलैंड को इसीलिए हरा दिया क्योंकि फाइनल्स में उसको भारत से हारना है। जब पाकिस्तान जीता तो सोशल मीडिया पर इस बात की पोस्ट की भरमार हो गई कि चलो पाकिस्तान का फाइनल में स्वागत करो, क्योंकि इंडिया वाले जीत कर आएंगे तो मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम को पहले ही ओवर में पवेलियन का रास्ता दिखा देंगे। बाकी T20 World Cup में क्या चल रहा है और क्या नहीं चल रहा है से ज्यादा महत्वपूर्ण यह है कि फाइनल इंडिया और पाकिस्तान के बीच में होना चाहिए। इंडिया और पाकिस्तान का फाइनल इतना शानदार फाइनल होगा जिसमें जो मैच कराने वाले आईसीसी वाले हैं वो भी अरबपति हो जाएंगे और भारत के लोग भी फिर से एक बार दिवाली बनाने का मौका पा लेंगे। बाकी इंडिया और पाकिस्तान का मैच जब भी होता है शानदार होता है। जीत और हार से परे इमोशनल मैच अगर किसी भी दो देश के बीच में होता है तो वो भारत और पाकिस्तान का ही बात है। बाकी अभी पाकिस्तान जीत गई है तो कुछ भारत के लोग ऐसे हैं जो खुश हैं, इसीलिए खुश हैं ताकि इंडिया उनको फाइनल्स में हराएगी और उसके बाद फिर से हो सकता है कि पाकिस्तान में टीवी टूटने का नया दौर शुरू हो जाएगा। उसके बाद मीम्स की बाढ़ आएगी कि चलिए पाकिस्तान को हम लोग टीवी डोनेट कर देते हैं। लेकिन देखिए खेल रोमांचक है और भारत और इंग्लैंड के बीच जो कल मैच होगा उससे मालूम चलेगा कि क्या भारत ही पाकिस्तान के साथ फाइनल्स में भिड़ेगी और अगर भारत और पाकिस्तान फाइनल्स में भिड़ते हैं तो क्या होगा आप सब जानते हैं। भारत और पाकिस्तान में T20 World Cup का जो मैच चला था, पहला मैच जो हुआ था उसमें भारत ने पाकिस्तान को हरा दिया था। उसके बाद देखिए सेमीफाइनल्स की बारी थी। सेमीफाइनल्स में देखिए पाकिस्तान का मुकाबला था न्यूजीलैंड से और भारत का मुकाबला है इंग्लैंड से। आज न्यूजीलैंड के साथ मैच था और पाकिस्तान ने भारत को हरा दिया और जैसे ही पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड को हराया वैसे ही ये बात सोशल मीडिया पर लिखा जाने लगा कि देखिए अब पाकिस्तान और भारत की लड़ाई फाइनल्स में होने वाली है और इस लड़ाई में सब लोग जानते हैं कि भारत वाले जीत जाएंगे। हम इस बात का दावा नहीं करते हैं कि कौन जीतेगा कौन हारेगा, लेकिन हाँ ये बात तो बिल्कुल श्योर है कि अगर पाकिस्तान और इंडिया के बीच में T20 World Cup का फाइनल्स होता है तो बिल्कुल मजा आने वाला है। बाकी मजा आएगा उस वक्त जब हम लोग इंग्लैंड को हरा देंगे। इंग्लैंड को हराकर जब भारत फाइनल्स में पहुंच जाएगा तब इस बात को लेकर कंफर्मेशन हो जाएगा कि चलिए इंडिया और पाकिस्तान का एक और महामुकाबला क्रिकेट के फैंस को देखने को मिलेगा। और उस महामुकाबला में क्या होगा इसके लिए कयासें अभी से लगाई जाने लगी हैं। लोग कह रहे हैं कि देखिए न्यूजीलैंड को अगर पाकिस्तान हराया है तो सिर्फ इसीलिए हराया है कि फाइनल्स में जाकर उसको भारत से हारना है। बाकी मीमर्स को कोई रोक नहीं सकता है, उनके लिए कोई नियम नहीं है। लोग कह रहे हैं कि देखिए बेटा आया है अपने बाप से हारने के लिए, बेटा कौन है बाप कौन है ये आप लोग खुद अपने मन में समझ लीजिए। लेकिन अच्छी बात यह है कि अगर इंग्लैंड को भारत हरा देता है तो वाकई में इंडिया और पाकिस्तान का एक और शानदार मुकाबला हम लोग को देखने को मिलेगा। और ऐसा हो सकता है कि सही में पाकिस्तान वालों ने यह सोचकर ही न्यूजीलैंड को हराया हो कि चलो इंडिया के हाथों हारने में ज्यादा मजा है, न्यूजीलैंड वाले हरा कर उतना मजा ले नहीं पाते हैं। बाकी T20 World Cup में जिस तरीके से सूर्य कुमार यादव, विराट कोहली और हमारे जो गेंदबाज हैं वो परफॉर्मेंस कर रहे हैं, उनको देखकर यही लगता है कि इस बार T20World Cup हमारे यहाँ ही आएगा और अगर पाकिस्तान से मैच हो जाए तो हमारे यहाँ आना ही है। बाकी पाकिस्तान की टीम को बहुत बहुत बधाई कि उन्होंने न्यूजीलैंड को हरा दिया। बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान को सबसे ज्यादा बधाई क्योंकि उन्होंने अर्धशतकीय पारी खेलकर अपनी टीम को जीत तक पहुंचाया। और उसके बाद भारतीय टीम को भी बहुत बहुत बधाई कि आप इंग्लैंड को हराने वाले हैं और हरा कर जब आप फाइनल्स में पहुंचेंगे तो आप पाकिस्तान को भी हरा देंगे। बाकी मेरे जैसा एक क्रिकेट का शुभचिंतक इतना ही कह सकता है कि उसका देश जीते और जीते भी तो पाकिस्तान के खिलाफ, तो इससे ज्यादा खुशी का मौका क्या हो सकता है। अब T20 विश्व कप में जो रोमांचक रोमांच था वो और बढ़ गया है, क्योंकि देखिए पाकिस्तान जब फाइनल्स में पहुंच जाए और इंडिया भी सेमीफाइनल में हो और अगर इंग्लैंड को हराकर इंडिया भी पहुंच जाती है तो आप समझ लीजिए कि सारे जो क्रिकेट प्रेमी हैं वो एक साथ फाइनल्स के दिन कुर्सी छोड़ने वाले नहीं है। बाकी देखिए फाइनल्स में क्या होगा, सेमीफाइनल्स उससे पहले है, ये देखना होगा क्या वाकई में भारत इंग्लैंड को हराकर फाइनल्स में प्रवेश कर पाती है और कर गई तो वाकई में मैच जो होगा बहुत जानदार होगा और बहुत शानदार होगा। हम लगातार आपको अपडेट देते रहेंगे, आप Janta Junction देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।